हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gopal study studio में। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं ballscrew assembly के बारे में कि कैसे आप ballscrew के एंड सपोर्ट bearing इंस्टॉल कर सकते हैं और एक नया ballscrew को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे है देखिए मेरे पास चमचमाता ballscrew जो कि मैं अभी अनपैक कर रहा हूँ। तो एक नया ballscrew है जो कि फुल्ली पैक्ड कंडीशन में आया हुआ था। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें मोटर साइड का एंड सपोर्ट का मैंने एक पार्ट अंदर की साइड डाल दिया है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आ, अभी कोई bearing नहीं है, ये खाली हाउसिंग है जिसके अंदर हमारा bearing ब्लॉक जाएगा। तो दोस्तों आ, यहाँ पे आप ये चीज़ के ध्यान रखिएगा, जब भी आप कोई असेंबली कर रहे हो तो जो बटिंग फेस है वो प्रॉपरली क्लीन हो, वहाँ पे कोई बर्न ना हो, कोई उभरा हुआ पार्टिकल ना हो और कोई भी ऐसा पार्टिकल ना हो जो असेंबली के बीच आके असेंबली में क्रिएट करे प्रॉब्लम। तो यहाँ पे आप रस्ट को या कोई भी डेंट डैमेज कुछ भी है अगर, तो आप उसको क्लीन कर लीजिए ऑयल स्टोन की मदद से या फिर सैंड पेपर, जो भी बिल्कुल बारीक ग्रेड का सैंड पेपर होता है उससे आप क्लीन कर लीजिए। उसके बाद देखिए असेंबली में आप ऑयलिंग का यूज़ कर सकते हैं और ग्रीजिंग का यूज़ कर सकते हैं, ताकि जो भी आप असेंबली करें उसमें कोई ज़्यादा आप फोर्सफुली ना करें, ईजिली वो सब असेंबल हो जाए। तो देखिए यहाँ पे मैं ग्रीस और ऑयल दोनों का यूज़ करूँगा असेंबली के टाइम पे। तो यहाँ पे आप देखिए ये जो पार्ट है इसके अंदर हमारा bearing जाएगा और bearing एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट के हिसाब से ही जाएगा एज पर ड्राइंग, तो वो भी हमें ज़रूर चेक करना आना चाहिए। तो देखिए दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला तो क्लीनिंग है। अब ये देखिए bearing जो मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ ये bearing है फोर्टी टी ए सी नाइन्टी। तो ये bearing फोर्टी का मतलब है फोर्टी I D और नाइन्टी का मतलब है ओ डी। तो यहाँ पे ये सील्ड वाली bearing है। सील्ड bearing का ये फायदा है दोस्तों, इसमें हमें ग्रीस फिल की जरूरत नहीं होती है, ग्रीस को फिल हमें नहीं करना होता है, ऑलरेडी फिल्ड इसमें आता है वाइट ग्रीस। और साथ ही वो जो पर्टिकुलर क्वांटिटी ग्रीस की होती है नॉर्मली हम उसमें उतना नहीं भर पाते हैं एज पर स्टैंडर्ड, जो कि one third of the area of जो भी खाली स्पेस होता है bearing का वो होता है। तो यहाँ पे देखिए we mark देख सकते हैं आप bearing के ऊपर, ग्रीस हमें इसमें फिल करने की जरूरत नहीं है सील्ड bearing में, और ग्रीस इसमें एज पर स्टैंडर्ड जो कि ये एनएसके का bearing है तो वहीं से ये फिल होके आता है। तो जहाँ पे भी आपके bearing जहाँ पे कूलेंट एंट्री कर सकता है या फिर आपके जो टेलीस्कोपिक कवर है वो प्रॉपर नहीं है या वहाँ पे कूलेंट चिप्स या बारीक फाइन डस्ट जाता है, तो दोस्तों ये bearing आपके लिए बेस्ट है सील्ड वाला। विदाउट सील्ड में दिक्कत आती है कि वहाँ पे जो bearing है जल्दी से रस्टी हो जाते हैं। तो यहाँ पे अगर ड्राइंग की बात करूँ तो दोस्तों हमें ड्राइंग के बेस पे ही इसको असेंबल करना चाहिए। बिना ड्राइंग के असेंबल करने से कहीं पे भी bearing अरेंजमेंट गलत हो जाता है। नॉर्मली देखिए ballscrew में क्या होता है, बैक टू बैक अरेंजमेंट होता है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ पे टेंडम अरेंजमेंट है और फेस टू फेस अरेंजमेंट है। तो आ, यहाँ पे देखिए bearing में आपको समझा देता हूँ। bearing देखिए तीन bearing यहाँ पे लगी हुई है और bearing के एंगल से आप समझ सकते हैं। देखिए we mark किस डायरेक्शन में है, वो bearing के ऊपर भी लिखा रहता है, ऊपर भी होता है और यहाँ पे ड्राइंग में भी देखिए बना हुआ है। वो डॉटेड लाइन को हमें मैच करना है और वी किस किस हिसाब से हमारा लगा हुआ है उसी के हिसाब से हमें bearing को अंदर डालना है। देखिए वी का जो नॉच वाला हिस्सा होता है वो फेस को दिखाता है और जो वी का चौड़ा वाला हिस्सा है, ओपन एंड है, वो हमारा दिखाता है बैक। तो यहाँ पे दो bearing हमारी यहाँ पे जो हम लगी हुई है, पहले देखिए बैक उनकी जा रही है दोनों की और उसके बाद जो तीसरी bearing है उसका यहाँ पे फेस जा रहा है। तो यहाँ पे फेस टू फेस अरेंजमेंट है, इसको हम face to face tandem arrangement भी बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्लॉक मैंने इस तरीके से रख लिया जैसे कि ड्राइंग में था। अब मैं सबसे पहले डालूँगा बैक ऑफ the bearing. तो यहाँ पे देखिए bearing का जो बैक है वो रेड कलर वाला एरिया है, तो रेड वाला मैंने नीचे को रख दिया है। सीलिंग में देखिए ये दो दो कलर में सील है इसमें, इस bearing के अंदर। जो ब्लैक वाला सील है वो फेस की साइड है। आप चौड़ा आईडी भी देख सकते हैं, जिसमें आईडी चौड़ा रहेगा, आईडी का स्पेस आपको दिख रहा होगा, आईडी चौड़ा इस साइड से है तो ये फेस है। तो बैक हमारी अंदर की साइड जाएगी ballscrew की तरफ, जैसे कि ड्राइंग में आपने देखा था। तो मैं धीरे धीरे इसको ग्रीजिंग करते हैं, क्योंकि मैंने ग्रीजिंग किया हुआ है आईडी पे और bearing की ओडी पे हल्का सा ग्रीजिंग किया हुआ है, तो इसको हल्का हल्का आपको मारने की जरूरत है। यहाँ पे आपको ज़्यादा बहुत ज़्यादा पुश नहीं करना है और ये ध्यान रखना है आपको bearing की आईडी अगर आप इस तरीके से रख रहे हैं bearing की तो आईडी पे हल्का हल्का मार सकते हैं और सॉफ्ट मटेरियल से ही मारना है। नॉर्मली अगर आप पंच या ऐसे हार्ड मटेरियल यूज़ करते हैं तो वहाँ पे bearing आपका डैमेज हो सकता है। तो देखिए दूसरे भी bearing टेंडम अरेंजमेंट में आ रही है, दूसरा सेम इसका जो देखिए पहले बैक गया था तो बैक से फेस मिल रहा है, तो ये बैक से फेस जहाँ पे मिलता है वो टेंडम होता है। जहाँ पे बैक से बैक मिलती है उसको बैक टू बैक अरेंजमेंट कहते हैं और फेस से फेस मिलता है उसको फेस टू फेस अरेंजमेंट होता है। तो यहाँ पे दो bearing मैंने पहले बैक उनका फ्रंट साइड में रखा था, अब यहाँ पे तीसरा bearing जो है रिवर्स साइड में डाल रहा हूँ। मतलब कि देखिए इसका जो है फेस है अंदर की साइड चला गया है और बैक है वो बाहर की साइड आ गया है। तो देखिए इस तरीके से हमारा bearing यहाँ पे फिट हो गया है एज पर ड्राइंग। अगर आप देखिए कभी bearing को विदाउट ड्राइंग वहाँ पर असेंबल करते हैं तो वहाँ पे रॉन्ग bearing रिप्लेसमेंट के चांस हैं। तो आप ये मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ड्राइंग को समझिए और ड्राइंग के अकॉर्डिंग ही Ballscrew की असेंबली करिए। तो यहाँ पे देखिए अब मैंने जो स्पेसर है वो लगा दिया है। इस, ये देखिए ये जो है स्पेसर है वो bearing की ओडी को यहाँ पे लोड करेगा, क्योंकि देखिए आईडी, क्योंकि इसमें ये आईडी जो है वो बैक जो ऊपर की तरफ आपको दिख रहा हो बैक वाला हिस्सा है, तो आईडी नॉर्मली लोडिंग यहाँ पे उतनी नहीं होगी, इसमें ओडी से लोडिंग हो रही है। तो लोडिंग करने के लिए जो मेरा रिक्वायर्ड टॉर्क है वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। वो नॉर्मली रिक्वायर्ड टॉर्क जो होता है वो एज पर बोल्ट भी होता है, बोल्ट का साइज किस तरीके से है, तो जितना बोल्ट का साइज बढ़ता जाता है उतना ही हमारा टॉर्क भी बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी रिकमेंडेड टॉर्क है वो आप लगा लीजिए। मेरे पास अभी यहाँ पे कोई पर्टिकुलर टॉर्क रिंच है नहीं, तो मैं यहाँ पे अभी जितना एज पर एक्सपीरियंस यहाँ पे टाइट कर रहा हूँ। तो नॉर्मली इनको फुल टाइट ही रखते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बहुत लंबे पाइप से आपको एलन की को नहीं घुमाना, अदरवाइज़ यहाँ पे बोल्ट ब्रेकेज भी हो सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पे टाइट कर लीजिए। बाकी मैं असेंबली को प्रॉपर माउंट करने के बाद फुल टाइट कर लूँगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने हाउसिंग का ये हिस्सा अंदर डाल दिया है। हाउसिंग का देखिए यहाँ पे इस तरीके से हल्का हल्का इसको रोटेट करते हुए, क्योंकि यहाँ पे देखिए bearing थोड़ा सा हार्ड होगा आपका जब आप डालेंगे अंदर को, क्योंकि bearing की आईडी और जो Ballscrew की शाफ्ट है उसमें बहुत ज़्यादा क्लियरेंस नहीं होता है। ये होता तो क्लियरेंस फिट है, बट थोड़ा सा आपको अलाइन करते हुए डालना पड़ेगा। तो अगर हाथ से नहीं जा रहा है तो आप हल्का हल्का मैलेट का यूज़ करके उसको अंदर डाल सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हल्का हल्का मैं मैलेट कर रहा हूँ। तो बहुत ज़्यादा देखिए फोर्स मत लगाइएगा, अदरवाइज़ वहाँ पे bearing आपका डैमेज होने के चांस हैं और Ballscrew शाफ्ट पे भी डेंट या डैमेज आ सकता है। तो इस तरीके से हल्का हल्का यहाँ पे मैच कर लीजिए। मैच करने के बाद देखिए किस तरीके से हम मैच कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए मैच करते हुए यहाँ पे हम गैप मेंटेन कर लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों अब ये एक स्पेसर हम डाल रहे हैं, स्पेसर जो कि हाउसिंग और bearing हाउसिंग के बीच में है। तो इस तरीके से ये एक रिटेंशनिंग के लिए भी इसका यूज़ होता है कि सपोज लोडिंग अगर हमें घटानी या बढ़ानी है किसी bearing का, तो यहाँ पे इस प्लेट को हम ग्राइंड कर सकते हैं या फिर इसका साइज इंक्रीज कर सकते हैं। तो नॉर्मली ये लोडिंग पर्पस के लिए है। तो इस तरीके से डावल से मैच करते हुए हमने इसको डाल दिया है। खोलते वक्त भी हमने मार्क कर लेना है इस तरीके से, जैसे कि मैंने मार्क किया हुआ है, ताकि गलती के चांस वहां पे एलिमिनेट हो जाएं। तो इस तरीके से इसको फिट कर लिया हमने। फिट करने के बाद यहाँ पे इसके माउंटिंग बोल्ट हैं। माउंटिंग बोल्ट को हम टाइट कर लेते हैं। अभी हम हाथ से पहले लगा लेंगे, आ, उसके बाद हम इसको प्रॉपरली एलन की की मदद से टाइट कर लेंगे।
तो दोस्तों इस तरीके से हमें सारे बोल्ट को अच्छे से लॉक कर लेना है, अच्छे से टाइट कर लेना है एज़ पर रिक्वायरमेंट टॉर्क। तो जितना हमें टॉर्क का रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से हम इसको टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद देखिए ये पूरा इस तरीके से बट हो जाएगा। बट होने के बाद अब हमें क्या करना है, जो bearing जिसमें हमने डाली थी उसको एक बार थोड़ा सा पुश करते हुए देखेंगे कि ये थोड़ा अंदर जाएगा, क्योंकि ये ballscrew के नॉर्मली जो जहाँ से मशीनिंग उसका शुरू होता है एंड पे थ्रेडेड एरिया के पास जाके बट हो जाना चाहिए। तो हम जितना भी अंदर जाना चाहिए, जैसे पीछे इसमें थ्रेडेड आते हैं तो वो थ्रेड वहाँ पे दिख जाएँगे तो हमें लगेगा कि हाँ ये आ चुका है। तो वहाँ पे हमें पुश करते करते इसको डाल लेना है। डालने के बाद आ, सारे बोल्टों को अच्छे से टाइट कर लेना है। अभी मैं हैंड टाइट कर रहा हूँ। उसके बाद इसको आ, इसी तरीके से फुल टाइट भी कर लेंगे। तो दोस्तों देखा आपने जैसे कि ये अंदर अंदर जा रहा है तो वहाँ पे ये बोल्ट भी लूज हो रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको ये भी ध्यान रखना है, जो भी आप स्पेसर हो या बटिंग सरफेस हो, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें हमारे डेंट हो चुके थे, तो इसको अच्छे से हमें ऑयल स्टोन की मदद से यहाँ पे जो भी इसमें डेंट या डैमेज था उसको हम निकाल लेंगे। अगर आपके पास नई स्पेसर नहीं है तो आप उसी को अच्छे से घीस लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए लॉक नट के ऊपर भी हल्के हल्का सा हमें रस दिख रहा है, तो वो भी हम हल्के हल्के इसको ऑयल स्टोन की मदद से यहाँ पे निकाल लेंगे जो भी रस्टिंग है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमने स्पेसर डालने के बाद लॉक नट डाल दिया है। लॉक नट डालते वक्त आप ये ध्यान रखिएगा कि जो इसके ग्रब स्क्रू हैं, लॉकिंग ग्रब स्क्रू, वो लूज रहें ताकि हमारा जो लॉक नट है वो आराम से चले जाए। साथ में ही थ्रेड पे जो भी गंदगी है वो भी क्लीन कर लीजिएगा लॉक नट डालने से पहले, आइदर वो लॉक नट के अंदर वाला हो या फिर ballscrew के जो आउटर थ्रेड होते हैं उनको आप साफ कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए इसको धीरे धीरे हमें टाइट कर लेना है। उसके बाद देखिए हमने इस तरीके की पूरी असेंबली यहाँ पे कर दी है। अब इसमें दूसरा एंड आपको दिख रहा होगा, तो दूसरा एंड हमारा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही उसमें एक ऑयल की प्लेट है वो मैच हो रही थी, तो हमने उस तरीके से सेम मेथड से हमने दूसरे एंड को भी असेंबल कर लेना है। दूसरे असेंबल में भी bearing सेम हमें जैसे हमने मोटर साइड एंड में डाले थे वैसे हमें इस साइड भी डालने हैं और पूरे ballscrew को अच्छे से असेंबल कर लेना है। यहाँ पे देख रहे होंगे दोस्तों आप कि ballscrew को हमने जब असेंबल कर लिया है यहाँ पे मशीन में, और एंड सपोर्ट को सबसे पहले मैंने टाइट किया है। एंड सपोर्ट का जो लॉक नट है उसको भी बट करने के बाद हमने ये पीछे की प्लेट है यहाँ पे वो आप देख रहे हैं कि मैच कहाँ पे डायरेक्शन में होगी। ये मैंने पहले ही मैच कर लिया था एक्चुअली, ताकि हमारा सारा असेंबली प्रॉपर हमें डायरेक्शन में मैच हो जाए। अदरवाइज़ क्या होता है, कभी-कभी मिसमैच होने की वजह से हमें अंदर जब हम असेंबली करते हैं मशीन के अंदर तो दिक्कत होती है। उसके बाद फाइनली जब असेंबली हो जाए तो हमें देखिए Ballscrew को आ, जो मोटर साइड मैंने अभी डायल स्टैंड लगाया है, डायल लगाया है फेस पे Ballscrew के, और यहाँ पे मैं रन आउट चेक करने वाला हूँ। तो देखिए रन आउट हम चेक करेंगे, धीरे धीरे इसको रोटेट करके देख सकते हैं। वहाँ पे अभी हम रोटेट कर रहे हैं और रोटेट करने के बाद देखिए रन आउट जो आ रहा है वो लगभग ज़ीरो टू फाइव माइक्रोन आ रहा है। तो इसको हम सेट करेंगे, सेट करते करते जैसे कि हम लॉक नट को टाइट करके देखेंगे और अगर टाइट धीरे धीरे टाइट करते वक्त ये कम होना चाहिए, कम जहाँ पे मिनिमम हो जाएगा दोस्तों ज़ीरो टू टू माइक्रोन, तो वहाँ पे इसको लॉक कर देंगे।